Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज Figma design challenge ten यानी कि लास्ट चैलेंज है जो मैं आज लेके आया हूं, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंट लेआउट है, आप देख सकते हो प्रीव्यू में आपने देखा होगा। सो बेसिकली मेरा इंटेंट ये है कि एक डैशबोर्ड भी मैं आपको बना के दिखाऊं, क्योंकि एंटरप्राइज एप्लीकेशंस में डैशबोर्ड बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड भी होता है। और जैसा कि ये लास्ट डिज़ाइन चैलेंज है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि आगे और किस टाइप की क्लासेस आपको चाहिए, सो that मैं आपके सजेशंस पे काम कर पाऊँ और उन क्लासेस को लेके आ पाऊँ। Now without any further delay let's get into the classroom. तो यहाँ पर हमारा लास्ट डिज़ाइन चैलेंज है जो वेब के लिए है। तो वेबसाइट से रिलेटेड हमने सारे चैलेंजेस पूरे किए और ये हमारा लास्ट चैलेंज है, तो इसको हमें और भी अच्छे से बनाना है। और ये मैंने थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए लिया है क्योंकि एंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशन में डैशबोर्ड की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। तो क्रिएटिवली इसको कैसे बनाएंगे वो हम इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक आर्ट बोर्ड लूँगा ए प्रेस करके और फोर्टीन फोर्टी ये वाला मैं आर्ट बोर्ड ले लूँगा, ठीक है। तो इसमें भी मैं वही ग्रिड सिस्टम अभी लगाऊंगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि ये फ्लूइड है, तो ठीक है। तो इसमें अभी के लिए कोई भी ग्रिड सिस्टम मैं अभी अप्लाई नहीं करूँगा, एज it is बनाऊँगा, बाद में ग्रिड सिस्टम हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इसको लेके आता हूँ इसके अंदर और इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने इतना छोटा मैंने इसको कर लिया है। इसके बाद इसको डिज़ाइन करना शुरू करते हैं, प्लानिंग करते हैं। तो इसका सारा कंटेंट और आइकन्स वगैरह मैंने निकाल के रखे हुए हैं और इनको हम यूज़ करने वाले हैं इसमें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ़्ट नेविगेशन डिज़ाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पे लूँगा एक रेक्टेंगल और रेक्टेंगल मुझे मेज़र करके बताएगा कि कितना इनका है नेविगेशन, टू ट्वेंटी फोर इनका नेविगेशन है, ठीक है। तो इसको मैं अभी बाहर निकाल लेता हूँ एंड प्लानिंग करते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले लोगो बनाऊंगा। तो लोगो के लिए रेक्टेंगल लेते हैं। रेक्टेंगल को इस तरीके से ड्रॉ करके मैंने शिफ्ट के साथ इस तरीके से थोड़ा घुमा दिया और फिल कर दिया इसका माइनस, स्ट्रोक कर दिया मैंने प्लस, ठीक है। सो प्लस करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लूँगा जितना मुझे ये थिकनेस इसकी चाहिए। और अभी के लिए मैं एक डमी लोगो बना देता हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये एक लोगो बन गया यहाँ पर हमारा, एंड इन दोनों को मैं नीचे ले आऊँगा और इसको छोटा कर देंगे थोड़ा सा, एंड यहाँ पे स्पेस थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे। ये लोगो हमारा बन गया।
इसके बाद मुझे टेक्स्ट लिखना है, तो इंटर फॉन्ट चलाएंगे। यहाँ पे मैंने लिखा वाइस, इंटर फॉन्ट चलाएंगे, इंटर फॉन्ट मैंने ले लिया, के प्रेस किया और इसको थोड़ा सा छोटा कर लिया और इसके ऊपर रख के देखा कितने में ये सेट होगा। ठीक है, बंद किया, तेईस आ रहा है तो इसको राउंड फिगर चौबीस कर देते हैं एंड इसको मैं रख देता हूँ इसके ऊपर। दोनों को इक्वली अलाइन करते हैं, कंट्रोल जी यानी कमांड जी, लोगो हमारा रेडी है। इसके बाद ये यूनिट हमें बनानी है। ये यूनिट कैसे बनेगी, सबसे पहले मैं एक इलिप्स ले लेता हूँ इसमें, और इलिप्स लेने के बाद right click, plugins and content reel. Content reel पे मैं जाता हूँ एंड यहाँ पे मुझे अवतार पिक लेके आनी है। तो इमेज में जाने के बाद यहाँ पर अवतार दिखेगा, अवतार पे अप्लाई करना है, रैंडमली कोई भी अप्लाई हो जाएगा। तो ये हमारा यहाँ पर आ गया। ठीक है, एक इलिप्स भी बना लिया, कंटेंट लेना है। सो इसको लोगों को मैं एक बार नीचे लेके आता हूँ और लोगों में से ये डिलीट कर देता हूँ एंड इसको मैं क्या करूँगा, अभी अनग्रुप करके कंटेंट लिखना शुरू करूँगा। सो इसका नाम मैंने यहाँ पे लिख दिया एंड इसको मैंने रखा यहाँ पर और इसका फॉन्ट हम रखेंगे ऑलमोस्ट सिक्सटीन, सिक्सटीन बिल्कुल परफेक्ट फॉन्ट है, सिक्सटीन रख लिया। अब नीचे एडिट लेना है, एडिट को हम करेंगे फोर्टीन और फोर्टीन में भी इसको हमें बनाना है ऑटो लेआउट। शिफ्ट ए मैंने प्रेस किया, शिफ्ट ए प्रेस करते ही ये आप देखोगे आउटलाइंस आ गए एंड स्ट्रोक पे क्लिक किया, इसको मुझे लेना है ग्रे। सबसे पहले मैं इसको बंद कर देता हूँ एंड यहाँ से आई प्रेस करने के बाद ये स्ट्रोक में मैंने कलर ले लिया ग्रे एंड रेडियस इसका मुझे करना है फुल। तो फुल रेडियस करने के बाद इसमें मुझे थोड़ा सा ट्रीटमेंट यहाँ से भी देना होगा। इसको मैं इस तरीके से भी ले सकता हूँ, अदरवाइज़ इसको मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर रखूँगा और पहले तो फॉन्ट मुझे छोटा करना है, फॉन्ट बहुत ज़्यादा बड़ा है तो फॉन्ट सेलेक्ट किया एंड इसको मैंने किया ट्वेल्व। ठीक है, ट्वेल्व परफेक्ट है। सो ट्वेल्व यहाँ पे लेने के बाद इसको मैं अपने हिसाब से इस तरीके से सेट कर दूंगा। तो यहाँ पर ये भी बन के रेडी हो गया। अब नेविगेशन पे हमारा मेन काम है, ऑटो लेआउट के थ्रू ही बनाएंगे। ये सारे आइकन्स मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं तो इनको मैं यहाँ पे लेके आता हूँ। मैं कैलेंडर का आइकन भी लेके आ गया एंड सेटिंग का, ये चार आइकन मुझे चाहिए। ठीक है, सो चार आइकन सबसे पहले मैं इन सबको पकड़ लेता हूँ और लेके आता हूँ इसके ऊपर। इसके ऊपर लाके मैं पहले सेट कर लेता हूँ कि कितने बड़े मुझे रखने हैं। तो यहाँ पे ये मेरा साइज़ परफेक्ट हो गया और थोड़ा सा इसको बड़ा भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे आइकन हमने सेट कर लिए कि आइकन कितने बड़े रखने हैं। ओके, सो मैं इन सबको सेंटर करूँगा और यहाँ पे आप देखोगे ये आइकन का रेडियस थोड़ा थोड़ा ये घट गया है तो यहाँ से मैं इसको अभी के लिए कम कर सकता हूँ, तो हमारी एग्जैक्ट शेप आ जाएगी। इसमें भी मैं सबका रेडियस कम कर सकता हूँ, ठीक है। सबको मैंने दो कर दिया तो एग्जैक्टली आ गया। सबका कलर हमें सेम करना है, सबको पकड़ना है और यही वाला कलर पिक कर लेना है। तो ये हमारे आइकन आ गए। सबसे पहले मैं एक ही बनाऊंगा, एक यहाँ पे रखूँगा ये और कंटेंट। सो यहाँ पे मैं लिखूँगा डैशबोर्ड। डैशबोर्ड लिखने के बाद इसको करते हैं फोर्टीन और थोड़ा इंक्रीज करते हैं, सिक्सटीन रख लेते हैं, ठीक है। इसमें भी ऑलमोस्ट सिक्सटीन है। मीडियम की जगह इसको करते हैं रेगुलर। रेगुलर करने के बाद कलर इसका पिक करते हैं सेम, ये भी हो गया। अब दोनों को शिफ्ट के साथ पकड़ के शिफ्ट ए प्रेस किया जिससे कि हमारा ऑटो लेआउट बन जाए। ऑटो लेआउट बन गया। फिल किया, फिल करने के बाद कलर कौन सा लेना है फिल में, तो फिल का कलर मैं लूँगा अभी के लिए कोई सा भी कलर ले लेते हैं। और ऑटो लेआउट में जाके इसकी प्रॉपर्टी सेट करते हैं। जैसे ये यहाँ पे मैंने सेट कर दिया और हाइट भी इसकी सेट करनी है मुझे, ठीक है। हाइट बिल्कुल सही आ गई। रेडियस थोड़ा सा इस तरीके से कर लेंगे, ये मैं कर देता हूँ सिक्सटीन ऑलमोस्ट, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर रेडी हो गया। अब इन दोनों की स्पेसिंग मैं इस तरीके से भी कर सकता हूँ, ठीक है। और ये मेरा सेंटर में होना चाहिए, तो यहाँ से मैंने सेंटर कर दिया। तो ये हमारा एज it is बन गया। कलर हमें क्या चाहिए, कलर चाहिए फिल्म में ब्लैक, डार्क ग्रे, तो ये मैंने कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अब ये वाला जो हमारा स्क्रीनशॉट है इसको सबसे पहले लॉक कर लेता हूँ क्योंकि ये इधर उधर हिले नहीं। ये हमारा बनके रेडी हो गया, ठीक है जी, फर्स्ट क्लास। इसके बाद थोड़ी प्लानिंग में चेंजेस हैं। अब क्या करेंगे, इन सब को हम यहाँ ले आएंगे और इसको मैं रिपीट कराऊंगा एक बार और शिफ्ट ए प्रेस कर दूंगा और अंदर जाके कमांड डी कमांड डी चार बार ये हो गया, ठीक है। इसको हमने रख लिया साइड में। अब इसका स्पेस हम इस तरीके से खोल सकते हैं जितना भी हमें चाहिए। तो एट पिक्सल मैंने कर दिया। अब एट पिक्सल करने के बाद यहाँ पे मैंने लिखा एक्टिविटी और इसमें ये सारे सेंटर लाइन हमने किए हैं, लेकिन सेंटर नहीं रखना है हमें। तो इसके अंदर जाके इन सबको सेलेक्ट करने के बाद ये सेंटर है, इसको हम कर देंगे लेफ्ट, ठीक है। और लेफ्ट से थोड़ा सा स्पेस अगर देना है तो यहाँ से फोर डॉट पे मैंने क्लिक किया और लेफ्ट वाला देखेंगे कौन सा स्पेस है, ये वाला है लेफ्ट पैडिंग, तो यहाँ से मैंने ये इंक्रीज कर ली, ठीक। अब इस पे मैं गया, कलर मुझे कौन सा चाहिए, आ, ये लाइट वाला चाहिए, यही वाला ले लिया। और इन दोनों को मैं अभी डिलीट कर देता हूँ, क्यों? क्योंकि मैं इसी को रिपीट करा लूँगा, एक दो, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे लिखना है स्केड्यूल, स्केड्यूल हो गया एंड यहाँ पर मैंने लिख दिया सेटिंग।
अब यहाँ पे हम करेंगे थोड़ा सा मैजिक। मैजिक कैसे, ये आइकन मैं उठाऊंगा और यहाँ पर रख दूंगा, इसको मैं डिलीट कर दूंगा, ठीक है। तो ऑटो एडजस्ट हो रहा है, यही फ़ायदा है ऑटो लेआउट का। तो ये यहाँ पे रख दिया एंड ये भी यहाँ पर रख दिया, ठीक है। नेविगेशन बन के रेडी। अब इसमें इसमें जो हमने बैकग्राउंड कलर दिया है उसको हमें करना है बंद, तो यहाँ से माइनस कर दो, ठीक है। तो माइनस करने के बाद हमने इसको यहाँ पर रख दिया, तो हमारा नेविगेशन बिल्कुल परफेक्ट बन गया, वर्टिकल नेविगेशन। अब इसके बाद यहाँ पे ये बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, इसको एक बार और कॉपी करके बाहर ले आऊँगा और अनग्रुप कर लूँगा दो तीन बार, क्योंकि मुझे सिर्फ कंटेंट ही चाहिए, आइकन नहीं चाहिए। आइकन नहीं लूँगा, कंटेंट लूँगा। यहाँ से मैं करूँगा इसको लाइट, लाइट करने के बाद के प्रेस करके इसको करेंगे छोटा एंड इसके ऊपर रख के देखेंगे ये ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखूँगा डार्क, डार्क मैंने लिख दिया। अब डार्क वाले का कलर थोड़ा सा चेंज है, तो यही वाला कलर मैंने ले लिया एंड यहाँ पर रख दिया। ओके, सो इसके बाद अब लेके आते हैं एक और आइकन जो हमने बनाया हुआ है, ये वाला। तो इस आइकन को लाने के बाद क्या करना है, सबसे पहले तो इसको छोटा कर लेना है और यहाँ पे रख देना है, ठीक है। तो ये आइकन रखा। इसके बाद हमें क्या करना है, एक बनाना है इलिप्स। ये इलिप्स हमने बना दिया और एक रेक्टेंगल लेके इसको हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। रेक्टेंगल को मैंने इस तरीके से किया और इसमें स्ट्रोक अप्लाई किया, वो भी ग्रे कलर का। इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे और नीचे लेके आएंगे एंड कलर अप्लाई कर दूंगा मैं यही वाला, एंड then दोबारा ऊपर लेके आएंगे और दोनों को पकड़ के इक्वली अलाइन कर देंगे। ये हमारा परफेक्ट बन गया। इसको नीचे लेके आते हैं और ग्रुप कर लेते हैं। ग्रुप करने के बाद इस पर मुझे येलो कलर करना है एंड इस पर मुझे ये वाला कलर करना है। अब इसमें आप देखोगे ये शायद अलाइन प्रॉपर नहीं है या फिर कुछ पिक्सल गैप है, एक पिक्सल डाउन करना पड़ेगा। अगर आप देखोगे इसमें कितना गैप है, अब सही है, तीन तीन पिक्सल दोनों साइड से, परफेक्ट है ये, ठीक है। सबको सेलेक्ट किया, ग्रुप कर लिया, यहाँ पर रख दिया। अब इसको भी सेलेक्ट करो, इसको भी करो और मिडिल अलाइन कर दो। तो ये यूनिट भी आपकी बन गई। कंट्रोल जी कर दिया मैंने। एक दो तीन चार पाँच, ये सब चीज़ें सेंटर कर दी, ठीक है। अब इसके बाद ये सारी चीज़ें हमें बनानी है। इसके बाद बैकग्राउंड तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अब एक एक पॉकेट पे काम करेंगे। उससे पहले यहाँ पे हेडिंग डाल लेते हैं। हेडिंग के लिए अगेन मैं यहाँ से कंटेंट कॉपी करके लेके जाऊँगा और यहाँ पे रखूँगा और इसमें डालूंगा स्टैटिस्टिक्स। इसको मैं करूँगा बड़ा और यहाँ पर मैं इसमें रख दूंगा एज it is, ठीक है। सो इसको बंद करेंगे और यहाँ पे छब्बीस फॉन्ट राउंड फिगर में कर देंगे। तो ये हमारा यहाँ पे हेडिंग हो गया। इसके बाद सर्च मैंने यहाँ पे ले लिया और सर्च लेने के बाद यहाँ पे कंटेंट भी लेना है। सर्च को पहले रख देते हैं इसके ऊपर सर्च आ गया एंड यहाँ पे कंटेंट, तो कंटेंट में यही वाला कॉपी करके इसको मैं करूँगा फोर्टीन। फोर्टीन करने के बाद कलर इसमें सेम अप्लाई करना है, सेम कर दिया और सर्च समथिंग लिख दिया, ठीक है। तो ये वाला भी हो गया। इन दोनों को मैं क्या करूँगा, दोनों को पकड़ के शिफ्ट ए प्रेस करूँगा एंड यहाँ से मिडिल अलाइन कर दूंगा और यहाँ से स्पेसिंग अपनी मेंटेन कर लूँगा। तो ये भी हमारा बन के रेडी। ठीक, बटन बनाना है और ये बनाना है, ये बहुत सिंपल है तो क्विकली बनाते हैं इसको। सबसे पहले आइकन लेके आते हैं यहाँ पर। आइकन लाने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको इसके ऊपर रख के पहले इसमें परफेक्शन लेके आऊँगा कि कितने साइज़ पे आ रहा है या नहीं आ रहा आ रहा है। इसके बाद शिफ्ट ए प्रेस करना है। शिफ्ट ए प्रेस करने के बाद आपको दोनों साइड से स्पेस कितना चाहिए आप डिसाइड कर लो, ठीक है। और स्ट्रोक ले लो एंड रेडियस इतना कर दो जितना आपको चाहिए एंड कलर आपको चाहिए ये वाला ग्रे, ये ग्रे हो गया। एंड यहाँ पे रखने के बाद आप इसको मैनुअली भी कर सकते हो। मैनुअल ये इस तरीके से आपका वर्क करेगा और इसके बाद यहाँ से सेंटर कर सकते हो। तो आपका आइकन भी बन के रेडी हो गया। सेम uh, इसको मैं कॉपी करूँगा और इसको यूटिलाइज करने की कोशिश करूँगा कि इसी में ही हमारा काम हो जाए, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे लेके आ गया क्योंकि रेडियस वगैरह सेम है। यहाँ से मैंने कंटेंट कॉपी किया सिर्फ और यहाँ जाके पेस्ट कर दिया। अब पेस्ट करने के बाद ये बाहर आ गया, तो इसमें हमें एक प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी। यहाँ पे हग कंटेंट है, इसे करेंगे फिल कंटेनर, ठीक है। और कंटेनर को हम फिक्स नहीं करेंगे, हग कंटेंट कर देंगे। तो यहाँ से हग कंटेंट करते ही आप देखो स्ट्रेच हो गया खुद। और यहाँ से मैं ये आइकन हटा दूंगा एंड यहाँ पे मैं टाइप करूँगा कुछ अपना टेक्स्ट अपग्रेड, ठीक है। तो ये हो गया। एंड इसके बाद यहाँ से मैं स्ट्रेच कर सकता हूँ इसको डायरेक्टली और कलर ये वाला दे दूंगा और आउटलाइन हटानी है, फिल लेके आना है, फिल में कलर मैं ये दूंगा और इसको बोल्ड करके ब्लैक करके मैं यूज़ करूँगा, ठीक है। तो ये भी हमारा बन गया। इसको मैंने यहाँ पे रख दिया एंड स्ट्रेच कर लो, ये हमारा एज it is बन गया। दोनों चीज़ें बन गई हमारी, नेविगेशन बन गया एंड टॉप नेविगेशन भी बना दिया। अब ये कार्ड्स पे काम करना है जो थोड़ा सा ट्रिकी है। अब सबसे पहले हमें कार्ड नहीं बनाना है, इनका कंटेंट लेके आना है। थोड़ी ट्रिक आप देख लेना सो that आपको ईजिली समझ में आ जाए कि मैं इसमें कर क्या रहा हूँ। सो मैंने क्या किया, यहाँ पे इसको रखा और यहाँ पे लिखा वेबसाइट ट्रैफिक। लिखने के बाद इसको बोल्ड कर लेना है। बोल्ड करने के बाद के प्रेस करेंगे एंड थोड़ा सा छोटा कर देंगे जितना हमें चाहिए। तो यहाँ पे मैंने रखा और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लिया, ठीक है, ये परफेक्ट आ गया। एंड इसके बाद मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे ले आया और मैंने लिखा मोर। मोर को भी यहाँ पे रखूँगा एंड छोटा करूँगा के प्रेस करके, ठीक है।
यहाँ पे रखा एंड इसका फॉन्ट आ रहा है थर्टीन, इसको करेंगे हम फोर्टीन एंड फोर्टीन नॉर्मल होना चाहिए। नॉर्मल के बाद यही वाला कलर हमने अप्लाई कर दिया, तो ये भी आ गया हमारा एज it is, और ये भी दोनों बन गए। इन दोनों को शिफ्ट ए कर देंगे अभी के अभी, ठीक है। शिफ्ट ए किया तो ये ऑटोमेटिकली अलाइन भी हो गया, ठीक है। इसका एक पर्पस है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब शिफ्ट ए हमने कर लिया। अब मैं इसी को कॉपी करके नीचे लेके आऊँगा और इसका हम ये काम करने वाले हैं, ये वाला बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं कंटेंट लिखूँगा, बड़ा ही मज़ेदार काम होने वाला है इसमें, सोशल मीडिया, ठीक है। और सोशल मीडिया को हम छोटा करेंगे, सो यहाँ से मैं इसको अभी के लिए कर देता हूँ फोर्टीन सिक्सटीन, इसको हम फिफ्टीन रख लेते हैं अभी। फिफ्टीन रखने के बाद मैंने इसको किया नॉर्मल, एंड नॉर्मल में भी कलर सेम ही है हमारा, तो कलर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ पे मैंने कर दिया सेवेंटी एट परसेंट, ठीक है। सेवेंटी एट परसेंट करके इसको भी सेम कलर दे देंगे हम, जो कलर ये वाला है। अब इसके बाद ये बनाना है, तो इसके लिए मुझे रेक्टेंगल लेना होगा और इतना बड़ा रेक्टेंगल बनाने के बाद जूम करोगे तो ये फोर डॉट आते हैं, यहीं से डायरेक्ट रेडियस आप बना सकते हो उसका। तो यहाँ से मैंने ब्लैक कर लिया। अब इसका मैजिक पार्ट देखते हैं कैसे काम करेगा। अब मैंने मैजिक पार्ट के लिए इसको उठाया और यहाँ पे रख दिया, इसने खुद ही इसको ऑटो एडजस्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन स्पेस ज़्यादा आ रहा है, पहले तो स्पेस कम कर लेंगे इसमें, ठीक है। स्पेस कम करने के बाद यहाँ पे इसको मैं दूंगा फिल कंटेनर, ठीक है। अब फिल कंटेनर देने के बाद कंटेनर अगर मैं इस तरीके से बड़ा करूँगा तो ये देखो खुद ही एडजस्ट हो रहा है। इसको मैं बोल्ड कर दूंगा एंड ये हमारा बन के रेडी। अब इसमें भी एक चीज़ है, नीचे की तरफ लाइन चाहिए तो यहाँ से पहले स्पेस खोल लो और आउटलाइन दे दो, चारों तरफ की नहीं देनी। यहाँ पे फोर डॉट आ रहा है, एक बॉटम वाली ले लो और हल्का सा कलर यही वाला ले लो जो इसमें अप्लाई किया हुआ है। मैंने यही वाला कलर इसमें ले लिया, थोड़ा सा अपनी तरफ से ले लेते हैं एंड इसको हम कर देते हैं पॉइंट सेवन, थोड़ी सी बारीक लाइन है, डन, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब इसके बीच का स्पेस बढ़ाना है तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हो, सब चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ से ये मैंने बना दिया और इसी को कॉपी करके मैं नीचे लेके आ गया, लेकिन इस बार मैंने क्या किया, आउटलाइन ख़त्म कर दी, ठीक है। और इसको मुझे ग्रे करना है तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊंगा और इसको पकड़ूंगा एंड यहाँ से पिक कर लूँगा इसका कलर, और यहाँ पे मैं लिखूंगा ऑर्गेनिक सर्च, ठीक है। तो ये भी हमारा हो गया। इसको मैं नीचे ले आया, इन दोनों को मैंने पकड़ा, शिफ्ट ए प्रेस कर लिया, ठीक है। तो ये एक पूरी यूनिट बन गई, एक ये पूरी यूनिट बन गई, दो यूनिट बन गई। अब ये बनाना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक एलिप्स लूँगा और एलिप्स लेने के बाद इसको इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा करके इसका फिल घटा दूंगा एंड स्ट्रोक बढ़ाते हैं फ़िलहाल के लिए, ठीक है।
एंड यहाँ से मैं इसको इस तरीके से कट कर सकता हूँ। तो मुझे इसमें फिल ही लेना पड़ेगा, स्ट्रोक हटाते हैं, फिल लेते हैं और फिल मैं लूँगा रेड कलर का। और लेने के बाद यहाँ से आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं क्या करने वाला हूँ, इसको यहाँ लेके आ गया और इसको यहाँ पर लेके आ गया, इसको यहाँ पर और इसको थोड़ा सा यहाँ पर। एंड इसका रेडियस हमें क्या करना है, थोड़ा सा इंक्रीज करना है, बढ़ा दिया। तो ये तो बन के रेडी हो गया हमारा। एंड अगर आप और थिकनेस चाहिए तो आप इसको और थिकनेस दे सकते हो, अभी के लिए ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल we किया और इसको रोटेट कर दिया पूरा, ठीक है। रोटेट करने के बाद छोटा कर लेंगे इसको, क्योंकि हमें और भी रोटेट करना है और यहाँ पे लेके जाना है इसको ऐसे, ठीक है। यहाँ से ये इंक्रीज कर लिया। अब इसको मैंने क्या करना है, ब्लैक, एंड इसको मुझे करना है ग्रे, ये वाला, ठीक है। और बीच में कंटेंट क्या लिखना है, ट्वेल्व के, तो ट्वेल्व के लिखते हैं यहाँ पे। एंड इसको मैंने के प्रेस किया और के प्रेस करने के बाद बड़ा कर लो जितना आपको चाहिए। क्लोज करते हैं एंड यहाँ से रेगुलर की जगह मीडियम मैंने कर दिया। अब इन दोनों को मैंने ग्रुप कर लिया और ग्रुप करने के बाद इसको इससे अलाइन कर दिया। ये हमारा यहाँ पे सेट हो गया, ठीक है। इन सबको मैंने क्या किया, ग्रुप बना लिया एक। ग्रुप बनाने के बाद यहाँ से अभी के लिए मैं ये रेक्टेंगल भी ले लेता हूँ इसके अंदर। सो ये रेक्टेंगल भी ले लिया एंड इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी डाउन की, जिससे कि हमें पीछे का प्रीव्यू दिख जाए। और सारे कार्ड सिमिलर होंगे तो एक बार बनाने की ज़रूरत है, उसके बाद दोबारा नहीं बनाएंगे हम इनको। रेडियस भी एक ही बार सेट करना है, तो यहाँ से मैंने इनका रेडियस भी सेट कर दिया, चौबीस रेडियस अभी रख देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कार्ड बन के रेडी हो गया एंड इसको अभी हमें कलर भी देना है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसको थोड़ा सा साइड करूँगा और कलर यही वाला दे दूँगा और इसको इसके ऊपर रख दूँगा। अब धीरे धीरे इसको पीछे लेके आऊँगा और देखूँगा हमारा आउटपुट क्या आया। ये हमने पूरा एक कार्ड एज it is बना दिया, ठीक है। अब इसके बाद ये वाले कार्ड्स हैं एंड पांच ये कार्ड बनने हैं। इसमें ये वाले के लिए हम प्लगइन यूज़ करेंगे। प्लगइन कैसे काम करता है, सबसे पहले मैं प्लगइन खोलता हूँ। राइट क्लिक करेंगे, प्लगइन में जाएंगे और सेव प्लगइन में एक है वेव करके है। सो वेव गेट वेव्स पे मैं क्लिक करके उसको ओपन करूँगा, ठीक है। अब वेव हम अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये इस तरीके से कुछ कॉम्प्लिकेटेड बनानी है, नॉर्मल बनानी है, तो आप ये वेव्स बना सकते हैं इस तरीके से। और ये कुछ डायरेक्शंस हैं, स्मूथ चाहिए, कैसी चाहिए, वो सब आप यहाँ पे रैंडम प्ले कर सकते हैं। जैसे मुझे ये वाली चाहिए तो क्रिएट किया और ये हमारी यहाँ पर नीचे आ गई। इसको मैंने छोटा कर लिया। छोटा करने के बाद ये वाला कार्ड हम अभी बना रहे हैं, तो इसके लिए मैं इसी कार्ड को कॉपी करके नीचे लेके आ जाऊँगा एंड सारा कंटेंट अभी फ़िलहाल के लिए डिलीट कर देते हैं और इसको मैं ओपेसिटी कर देता हूँ इसकी बहुत ही ज़्यादा डाउन, जिससे कि पीछे का हमें दिखे इसमें, ठीक है।
अब आर ओ आई और ये ट्रैफिक वाला लेना है, तो यहाँ से मैंने कंट्रोल सी किया और यहाँ पे जाके कंट्रोल we कर दिया, ठीक है। अब इसमें मेरे पास कंटेंट भी आ गया। कंटेंट में हमें चाहिए वाइट डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ से मैंने क्या किया, इसको लिख दिया डिटेल्स, ठीक है, और यहाँ पे मैंने लिख दिया इसको आर ओ आई। अब ये वाला बनाना है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए दोबारा एक बॉक्स लूँगा मैं और बॉक्स लेने के बाद इसका रेडियस थोड़ा सा कम कर लूँगा। रेडियस कम हो गया। अब इसको भी मैं साइड में लेके आ जाता हूँ और ये तीन बार ड्रॉ करता हूँ। यहाँ से मैंने एक बार ड्रॉ कर ली, कलर सिमिलर कर दिया, एंड एक ये कर ली, इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया, और एक ये कर ली, इसको भी थोड़ा छोटा कर दिया। इन तीनों को पकड़ के शिफ्ट ए प्रेस करेंगे जिससे इक्वल स्पेस हो जाए। अब इन दोनों को पकड़ के अलाइनमेंट कर देंगे दोनों का और यहाँ पे रख देंगे। लेकिन इससे पहले मैं इसका कलर सिमिलर कर देता हूँ। सिमिलर करने के बाद दोनों को यहाँ पे रख दिया मैंने। अब अब क्या करना है, ये मैंने ग्रुप बना रखा है, इस ग्रुप को मुझे इस वाले में, ये जो मेरा ऑटो लेआउट था, ये ऑटो लेआउट है बेसिकली मेरा, तो मैं पहले इसको अनग्रुप कर लूँगा और इस वाले में इसको लेके जाऊँगा। कैसे, कंट्रोल एक्स और यहाँ पे कंट्रोल we, सो इसको मैं ऐसे रख दूँगा, ठीक है। अब स्पेस मुझे इस तरीके से छोटा करना है और यहाँ पे इसको मैं दूंगा फिल कंटेनर। फिल कंटेनर से क्या होगा, ये होगा, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूँगा, ये वाला कलर कर दूंगा एंड इनको मैं यहाँ पे रख दूंगा और स्पेस मैं थोड़ा मेंटेन भी कर सकता हूँ, ठीक है। सो ये हमारा बन गया यहाँ पे। अब ये लिखना है और ये लिखना है, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसी को कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। एक हम ये पूरा एक हम ये पूरा ग्रुप उठा के ले आए, इसको मैं अब सबसे पीछे लेके जाऊंगा, सबसे पीछे ले जाएंगे और एक स्टेप ऊपर लेके आऊँगा, ठीक है। अब ये जो कंटेंट हमने लिया है इसको मैं यहाँ से सब कुछ डिलीट कर दूंगा और सिंपल लिखूंगा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट, ये मैंने लिख दिया। कलर मुझे चाहिए वाइट, सो मैंने यहाँ से इसको वाइट कर दिया और वाइट करने के बाद यहाँ पर रख दिया, ठीक है। एक बार और कॉपी कर लेते हैं एंड इसका जो कंटेंट है ये मुझे चाहिए ऑटो विड्थ, यहाँ पे मैंने लिखा टू एटी थ्री परसेंट और के प्रेस करने के बाद इसको मैंने जूम कर लिया। जूम करने के बाद इसको बड़ा किया एंड यहाँ से मैंने इसको बोल्ड कर दिया, ठीक है। तो ये भी हमारा यहाँ पे बन के रेडी हो गया। अब हमें ये बनाना है मेन चीज़ जो है हमारी, तो इसके लिए मैं ऑलरेडी यहाँ पर एक लेके आया हूँ वेव। तो वेव आप रैंडम भी ले सकते हो, अदरवाइज़ आप बना भी सकते हो। तो अगर मैं इसको बनाऊँ तो यहाँ से पेन टूल से मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ, ठीक है। सो पेन टूल से बहुत ही ईजीली बन जाएगी आपकी वेव।
एंड यहाँ पे ये मैंने कंप्लीट कर दी, ठीक है। तो ये मेरी वेव बन गई। और रिफाइन करने के लिए आप इसको इस तरीके से भी रिफाइन कर सकते हैं। जब आप नोड पकड़ेंगे तो आप ये दो नोड भी एक्स्ट्रा इसमें मिलते हैं, तो इससे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। सो ये आपको मिल गया। इसके बाद इसकी थिकनेस बढ़ा लेते हैं। इसको मैंने कर दिया टू पिक्सल, और टू पिक्सल करने के बाद यहाँ पे मैं ग्रेडियंट फिल कर सकता हूँ। ग्रेडियंट पे गया एंड इस तरीके से मैंने ग्रेडियंट डाला। तो यहाँ पे मैं करूँगा येलो और इस पे मैं करूँगा हल्का सा वाइट। इसकी येलो ही रखेंगे, लेकिन येलो में मैं क्या करूँगा, उसकी ओपेसिटी कम कर दूंगा थोड़ी सी ऐसे, ठीक है। अब क्या करना है, इसको हमें यहाँ रखना है, लेकिन रेडियल से काम चलेगा इसका, ठीक है। रेडियल मैंने ले लिया और यहाँ पे इस तरीके से रख दिया, ठीक है। यहाँ पे इसको ऐसे रख दो और इसके जो ये एजेस हैं इसको और भी शार्प आप कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे ये लेना है, एक एलिप्स लेना है। एलिप्स लेके मैं क्या करूँगा, फिल हटा दूंगा, स्ट्रोक ले लूँगा और स्ट्रोक को बोल्ड कर दूंगा और कलर हमारा येलो। अब इसके बाद इतने ही साइज़ का एक रेक्टेंगल लूँगा। रेक्टेंगल लेने के बाद मैंने ऐसे रखा और इसका भी कलर सेम कर देंगे। सेम करने के बाद मुझे इसमें ग्रेडियंट करना है, तो इसको मैंने सिंपल ग्रेडियंट कर दिया और ओवरऑल ओपेसिटी इसकी कम कर दी, ठीक है। सो ये भी हमारा बन के रेडी हो गया। सो ये बन गया। अब इसी की एक कॉपी और मैं ले लूँगा और इसको मैं कर दूंगा हॉरिजॉन्टली फ्लिप। फ्लिप करने के बाद आप इसको ऐसे रख सकते हैं एंड इसकी थिकनेस कम कर सकते हैं और इसकी ओपेसिटी भी कम कर सकते हैं ओवरऑल। तो मैंने यहाँ पे सेवेंटी परसेंट ओपेसिटी कर दी। तो ये हमारा यहाँ पे ये वाला कार्ड भी बन के रेडी हो गया। अब इस कार्ड को मैं पूरा कलर करता हूँ एंड कलर कौन सा होगा, ये वाला। तो ये कलर ले लिया एंड इसको मैंने इस तरीके से रख दिया। तो यहाँ पे हमारा ये भी बन के रेडी हो गया, ठीक है। तो दो कार्ड हमने यहाँ पे बना लिए। अब ये कार्ड बनाना है और ये वाला कार्ड बनाना है। अब इसी कार्ड को मैं ले लूँगा, एक बार और कॉपी कर लूँगा और यहाँ रख दूँगा एंड ये एक कार्ड मैं ऊपर रख दूँगा और एक कार्ड मैं यहाँ रखूँगा। तो इस तरीके से ये सारे कार्ड पहले तो मैं अलाइन कर लेता हूँ, ये वाले भी, ठीक है, और यहाँ पे ये वाला कार्ड भी। ये सारे बॉक्स बना लिए। अब इसके बाद ये जो स्क्रीनशॉट है इसको अनलॉक किया एंड कंट्रोल सी किया और इसकी मैंने आईज बंद कर दी एंड यहाँ पे जाके मैंने पेस्ट किया, ठीक है। तो अब हमें इसके रियल कलर लेके आने हैं, रियल चीज़ें लेके आनी है इसके अंदर। तो प्लानिंग देख लेते हैं कैसे होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इनके रियल कलर ले लेता हूँ, एक ये वाला कलर एंड एक ये वाला, एंड यहाँ पर ये इमेज है और इसके अंदर ये पैटर्न है। तो पैटर्न कैसे बनेगा वो भी देख लेते हैं। इससे पहले मैं इमेज लेके आता हूँ। तो मैं जाता हूँ गूगल पे और मैं करता हूँ ऑक्यूलस और यहाँ से मैं इस इमेज को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और इसकी मैं एक और कॉपी लेता हूँ कंट्रोल सी कंट्रोल we से, एंड इन दोनों को मैं करता हूँ मास्क। मास्क करने के बाद इसके अंदर जाएंगे और इसको सेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने इस तरीके से इसको सेट कर लिया एंड इसके ऊपर हल्का सा मुझे, इसके बाद मुझे यहाँ पे एक बटन देना है। तो बटन के लिए मैं क्या करूँगा, यही वाला बटन मैं उठा के नीचे ले आऊँगा और इसको मैं ऊपर कर दूँगा, सबसे ऊपर कंट्रोल कमांड ऑप्शन ब्रैकेट से ऊपर करके कंटेंट मुझे लिखना है इसमें, तो डबल क्लिक किया and web score with A I, ये मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। अब ये मैंने टाइप तो कर दिया, लेकिन इसको मुझे करना होगा, ये जो मेरा पीछे है इसमें फिक्स है, ये फिक्स की जगह इसको हग कंटेंट करना पड़ेगा, तो ये आ गया, ठीक है। और अदरवाइज मैं इसको इस तरीके से स्ट्रेच भी करूँगा तो भी ये मेरा बन जाएगा। इसमें फॉन्ट का जो स्टाइल है वो थोड़ा सा बड़ा है, सिक्सटीन मैंने कर दिया और यहाँ पे रख दिया, ठीक है। इन दोनों को मैंने किया सेंटर और यहाँ पे ये मेरा बन गया पॉकेट भी। ये जो दो कॉम्प्लिकेटेड थी ये दो बना दी हैं। अब इसके बाद हमें ये वाली बनानी है, तो इसके लिए ये सिंपल कंटेंट है, तो कंटेंट पहले मैं लेके आ जाता हूँ। तो कंटेंट के लिए मैं यहाँ से कॉपी करके बाहर लेके आ गया इस कंटेंट को और इस पर सर्च ये वाला हटाते हैं एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ इसमें कस्टमर, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। एंड इसके बाद मुझे इसमें क्या करना है, इसको अनग्रुप करके कंटेंट पे के प्रेस करना है और कंटेंट को थोड़ा सा बड़ा रख लेना है, ठीक है। बड़ा करने के बाद यहाँ से मैं इसको करूँगा twenty, twenty font round figure में कर लिया एंड इसको मैं थोड़ा सा इसको मैं बोल्ड करूँगा और इसका कलर पिक कर लूँगा। तो हेडिंग हमने यहाँ पे ले ली। अब हमें बनाने हैं ये बार्स, लाइंस, ठीक है। तो लाइंस और बार भी बहुत ही ईजी हैं। तो सबसे पहले प्लानिंग इसकी करते हैं क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड पार्ट यही है इसमें। तो यहाँ पे मैंने ये लाइन ड्रॉ कर ली और लाइन ड्रॉ करने के बाद सिमिलर कलर मुझे लेना है, तो मैंने ये कलर भी डाल दिया, लाइन बन गई। और इसके बाद मैं लेके आता हूँ फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन में लेके आ गया और इसको मैंने किया सिमिलर कलर और इसको मैं करूँगा सिक्सटीन, सॉरी इसको हम करेंगे ट्वेल्व एंड ट्वेल्व करने के बाद इसको हम रखेंगे रेगुलर, ये आ गया। और इसको और इसको पकड़ के शिफ्ट ए प्रेस कर देंगे एंड यहाँ से मीडियम कर देंगे, मिडिल कर देंगे। सो ये हमारा बन गया एक, ठीक है, ऑटो लेआउट, एक ऑटो लेआउट ये बन गया। अब एक बार और मैंने इसको कॉपी किया और दोनों को पकड़ के शिफ्ट ए प्रेस किया। अब अब मैं यहाँ से इसका स्पेस इंक्रीज कर सकता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे बना दिया, क्या है इसको मुझे करना है टेन, तो मैंने लिख दिया टेन, ठीक है। अब इस ऑटो लेआउट को पकड़ के कमांड डी कमांड डी चार बार कर देना है, तो ऑटोमेटिकली ये देखोगे ये आ गया है। तो यहाँ पे फाइव एंड ज़ीरो वैल्यू डालनी है, तो यहाँ पे मैंने कंट्रोल के साथ फाइव लिखा एंड इसको मैंने लिख दिया ज़ीरो।
ठीक है। सो ये हमारा यहाँ पे हो गया। इसके बाद ये बार्स हमें बनानी है और ये वाला भी टूल टिप बनाना है। तो बार बहुत ही सिंपल है, बार में ज़्यादा कुछ नहीं है। बार के लिए मैं एक रेक्टेंगल लूँगा। रेक्टेंगल लेने के बाद इसको यहाँ पे रखेंगे और इसको हम चारों तरफ से रेडियस इसका कम कर देंगे, ठीक है। सो रेडियस बढ़ा दिया मैंने इसका और इस तरीके से इसको छोटा कर दिया। ये यहाँ पर आ गया। एक और मैंने कॉपी ले ली, इसको मैंने बड़ा कर दिया, बट इस बार ये होगा येलो। तो येलो कहाँ से लूँगा मैं, यहाँ से, ठीक है। येलो भी ले लिया, पैटर्न भी, भी बनाएंगे। इसके बाद ये वाला ले लेंगे, इसको भी मैंने छोटा कर दिया, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे कॉपी किया, इसको एक बार और कॉपी कर लिया और यहाँ लाने के बाद इसको भी मैंने बड़ा कर लिया, ठीक है। अब इसमें हमें पैटर्न डालना है। पैटर्न कैसे डलेगा? पैटर्न के लिए मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। लाइन ड्रॉ करने के बाद उसको इस तरीके से रोटेट कर देते हैं और ऐसे रख के कमांड डी कमांड डी कई बार मैंने रख दिया, तो ये पैटर्न मेरा बन के रेडी हो गया। कंट्रोल जी ग्रुप किया, ग्रुप करने के बाद इसका कलर मैं हल्का सा ग्रे कर लेता हूँ क्योंकि इसमें ग्रे ही जाएगा, ठीक है। ये हो गया। अब इसकी कॉपी बनाते हैं, ठीक है। ये कॉपी बना ली, इसको मैं यहाँ लेके आता हूँ जिससे आपको डिफरेंस दिखे, और इसको इसके ऊपर रखते हैं, ठीक है, और छोटा कर लेते हैं जितना भी हमें चाहिए, ठीक है। छोटा करने के बाद इन दोनों को सेलेक्ट करके मैंने मास्क कर लिया। मास्क करने के बाद इसको मैं येलो वाले पे, यानी कि इसको टॉप पे लेके आना है, तो यहाँ से मुझे इसको लेके आना है ऊपर, तो कमांड ऑप्शन ब्रैकेट से ऊपर लेके आ गया सबसे पहले लेयर को, और इससे अलाइन कर दिया, ठीक है। तो ये दो लेयर मेरी अलाइन हो गई, एक ये और एक ये, ठीक है। ये मेरा एज it is बन गया। अब इसमें मैं इसको इस तरीके से भी एडजस्ट कर सकता हूँ। यहाँ पर ये वाली हमारी बन गई और इसका कलर थोड़ा सा लाइट करना है तो लाइट भी मैं यहाँ पे कर सकता हूँ, या इसकी ओपेसिटी डाउन कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो एज it is हमारा ये भी बार बन के रेडी हो गया। अब इन दोनों को मैं ग्रुप कर लूँगा, इसको और इसके पीछे वाली लेयर को, दोनों को ग्रुप करके यहाँ पे रख दिया, तो ये भी हमारा परफेक्टली बन गया। अब सिंपल ये बनाना है, इसमें भी कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड काम नहीं है। तो मैंने एक रेक्टेंगल लिया, इसको मैंने इस तरीके से रेडियस घुमा दिया इसका, और एक मैंने लिया पॉलीगन। पॉलीगन लेने के बाद मैं इस तरीके से ड्रॉ कर लूँगा और इसको इस तरीके से रोटेट करके दोनों को मर्ज करूँगा। पहले मैं इसको ऊपर लेके आता हूँ एंड दोनों को पकड़ता हूँ एंड सेंटर एंड मर्ज, ठीक है, कलर सिमिलर, डन। ये भी हो गया हमारा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सारा कुछ हो गया। अब इसमें हमें ये फॉन्ट रखना है, तो फॉन्ट के लिए फिफ्टी टू हंड्रेड मैंने रखा और इसको हम कर देंगे ट्वेल्व। ट्वेल्व करने के बाद मैंने यहाँ पे रखा, ये अभी थोड़ा और छोटा हो सकता है तो इसको टेन कर देते हैं। एंड इसका कलर मैं ले लूँगा सिमिलर, सिमिलर कलर मैंने ले लिया और यहाँ से मैंने इसको कॉपी किया और command D command D paste कर दिया, ठीक है। तो ये मेरा कंटेंट यहाँ पे बन के रेडी हो गया। मैंने कॉपी कर लिया सब कुछ और कॉपी करने के बाद यहाँ पर लेके आ चुका हूँ मैं और इसको सेंटर लाइन कर दिया, ठीक है। तो ये पॉकेट भी मेरी बन के रेडी हो गई एंड इसमें कंटेंट वगैरह आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, ठीक है। सो इसमें अब जो कॉम्प्लिकेटेड है वो यही वाली है और इसमें भी कुछ नहीं है, ये भी सिंपल है। सो इसके लिए क्या करना है, आपको कंटेंट लेके आना है। तो यहाँ पे वही वाला कंटेंट मैंने पेस्ट कर लिया और सेम हेडिंग्स मुझे चाहिए, तो बाउंस रेट इसको लिखना है सबसे पहले तो मुझे, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया बाउंस रेट, ठीक है। बाउंस रेट लिख दिया, उसको मैंने किया अनग्रुप, ठीक है। ये सब मुझे नहीं चाहिए, अब मुझे बाउंस रेट चाहिए, उसको थोड़ा साइड लेके जाना है मुझे। और यहाँ पे मैंने रखा और इसको मैंने कर दिया ब्लैक, ठीक है। तेईस परसेंट लिखना है, तेईस परसेंट मैंने यहाँ पे लिखा तेईस परसेंट और इसको मैंने के प्रेस करके बड़ा कर लिया और यहाँ रख दिया। एक पिक्सल की लाइन चाहिए, लाइन मैंने ले ली एंड यहाँ पे मैं इसको भी लाऊंगा और के प्रेस करके छोटा कर लूँगा और यहाँ पे मैं थोड़ा सा और छोटा इसको करूँगा एंड इसको मैं कॉपी करके नीचे लेके आऊँगा और यहाँ पे लिखूँगा सिंस लास्ट डे और फॉन्ट और ज़्यादा छोटा हो जाएगा तो फोर्टीन फॉन्ट कर लेंगे यहाँ पे। एंड ये मैंने रख लिया और ये भी रख लिया। शिफ्ट ए प्रेस किया, ऑटो लेआउट बन गए दोनों और इसकी स्पेसिंग मैं इस तरीके से मेंटेन कर पा रहा हूँ। अब एक ये हो गया, एक ये और एक ये ग्रुप हो गया। इन सबको मैंने शिफ्ट ए किया तो ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो गए। इसका कलर मुझे यही वाला करना है तो मैंने ये भी कर दिया। अब ये बनाना है और ये, और इसके बाद हम ऑलमोस्ट सारा क्रिटिकल वर्क ख़त्म कर चुके होंगे। तो यहाँ से मैंने एक ये इलिप्स ले लिया। इलिप्स लेने के बाद इसको मैंने ये कलर किया एंड यहाँ पे जाता हूँ मैं एरो पे और एरो ड्रॉ करने के बाद इसको मैं रोटेट कर सकता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और दोनों को सेंटर और इक्वल कर दिया और जितना भी रोटेट आपको करना है उतना रोटेट आप कर सकते हो। ये पैंतालीस डिग्री हो गया, बड़ा छोटा आप इजीली कर सकते हो, राइट। ये हमारा बन के रेडी एंड डन। ये बनाना है, सिंपल है। यहाँ से मैंने इसको कॉपी किया पूरे को और इसको अनग्रुप कर लेते हैं और इसमें मुझे सिर्फ ये वाली वैल्यू चाहिए, ये सब हटा देते हैं अभी, ये सब हटा देता हूँ मैं। अब मुझे यहाँ पे टाइप करना है थ्री एंड एक करना है ट्यूसडे, and Monday, ठीक है। इस तरीके का मुझे कुछ टाइप करना है, तो मैं एक पहले यूनिट बनाऊंगा, उसको मैं इजीली मैनिपुलेट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने दोनों को सिलेक्ट किया, शिफ्ट ए प्रेस किया, सेंटर किया और क्या किया, अब मैंने फिल किया और दोनों तरफ से स्पेसिंग जितनी चाहिए उतनी ले ली और रेडियस घुमा दिया। और फिल की जगह मैंने क्या किया, स्ट्रोक मैंने एज it is pick कर ली, तो ये भी मेरा एज it is बन गया। और इसमें मैं इसका जो फॉन्ट है इसको मैं छोटा कर लेता हूँ, इसको मैं करता हूँ ट्वेल्व एंड ट्वेल्व रखने के बाद इसको मैं इस पर रखता हूँ और मैनुअली भी मैं इसको एडजस्ट कर सकता हूँ। ये मैंने मैनुअली एडजस्ट कर लिया एंड यहाँ पे रख दिया मैंने इसको। इसके बाद इसको भी मैंने यहाँ पे रख दिया और एक और मैंने यहाँ पे रख दिया। अब इसमें जो कलर है वो येलो है, तो फिल कलर मुझे चाहिए येलो, तो ये वाला फिल कलर मैंने इसमें कर दिया और आउटलाइन कर दी नन, ठीक है। तो ये भी हमारे तीनों बन के रेडी। ये पॉकेट भी हमने बना ली, ठीक है। ये मैंने यहाँ से कंट्रोल जी ग्रुप कर लिया और कंट्रोल सी किया एंड यहाँ पे जाके पेस्ट कर दिया एंड इनको मैंने क्या किया, अलाइन कर दिया सबको। अब अलाइन करने के बाद मुझे एक यहाँ पे बॉक्स लेना है जिससे कि एक्चुअल पता लगे कि सिमिलर बना भी है या नहीं। तो मैंने यहाँ से सिमिलर बॉक्स ले लिया और उसका सिमिलर कलर भी कर दिया और रेडियस हमने इसका कर दिया ट्वेंटी फोर, ठीक है। ट्वेंटी फोर करने के बाद इसको अंदर लेके आते हैं और सबसे नीचे रखते हैं और इसको सेंटर करते हैं। तो हमारा डैशबोर्ड ऑलमोस्ट बिल्कुल वैसे ही बन चुका है जैसे ये था। अब इसमें एक पैटर्न यूज़ हुआ है, तो पैटर्न आप कहीं से भी ले सकते हो। तो ये वाला बहुत ही सिंपल पॉकेट है, आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने बिल्कुल इसको एज it is बना दिया जैसे ये था। तो आज का चैलेंज भी हमने कंप्लीट किया और आप भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो और मुझे टैग कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर। सो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही।
तो ये था हमारा लास्ट डिज़ाइन चैलेंज टेन, जिसमें हमने डैशबोर्ड डिज़ाइन किया। पूरा प्रोसेस फिग्मा में आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है, कोई सजेशंस हैं, कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें एंड लाइक करें इस वीडियो को एंड सब्सक्राइब करें Pelfizz Studio. Thank you so much.